सल्मान खान बॉलिवुट की मेगा स्टार है जो इस वक्त अपनी आने वाली इत रिलीज रेस्ट्री की शूटिंग में व्यस्त है और अगले दो साल तक सल्मान ने कहीं फिल्में अपने लिए लाइनप की है रेस्ट्री के बाद सल्मान शायद अली ABBA ZAFर की फिल्म भारत की शूटिंग शूरु कर देंगे और उसके बाद दबंग 3 और किक 2 अगर बात की जाए फिल्म किक 2 की तो डिरेक्टर साजद नाडियारवाला ने डिरेक्शन में डेब्यू किया था फिल्म केक से। और अब उनहोंने कहा है कि सल्मान خان के फिल्म केक ट्व में कोई डबल रोल नहीं होगा. उनहोंने ये भी कहा कि फिल्म की स्क्रूप्टिंग अभी तक जारी है, और इसे पूरा करने में तकरीबन एक साल लगेगा। तो अब ये साफ है कि अब तक फिल्म के कोई भी डीटेल्स रिवील नहीं हुई है और यही वो वज़ा है जो फैंस के उत्सुकता भी बढ़ाएगी बॉलिवुड की कुछ और खास खबरों के लिए हमें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले